नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। Dk Yadav news में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम देखेंगे pakistani media की एक और लेटेस्ट डिबेट, लेकिन उससे पहले आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। आइए देखते हैं वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम।
ये कहना चाहता हूं कि जो आगे आने वाले हालात हैं, आपकी फौज को मिशन रोटी शुरू करना पड़ेगा। आपकी फौज रोटियां तकसीम किया करेगी अपनी हिफाजत में, क्योंकि आपके जहां पे रोटियां तंदूर होंगे वहां पे डाके पड़ेंगे। जो पचास रुपए की रोटी होगी तो आपकी बंदूकें लेके लोग रोटियों को पड़ने वाले। अब
के सदर का कहना है कि पाकिस्तान के पास सिर्फ पंद्रह दिन की दालों का स्टॉक बचा है। अगर हुकूमत पाकिस्तान ने पोर्ट पर खड़े हुए कंटेनर्स को क्लियर ना किया तो पाकिस्तान को आटे और चावल के साथ साथ दालों के बहरान से भी गुजरना पड़ेगा। दूसरी जानिब पाकिस्तान के ex prime minister Imran Khan साहब का कहना है कि वक्त के साथ साथ पाकिस्तान में महंगाई बढ़ती चली जा रही है और इंडिया में महंगाई कम हो रही है।
देखें तो मुल्क के हालात जो हैं वो दिन ब दिन नीचे जाते जा रहे हैं और ज़राए का ये कहना है कि इस वक्त शायद मुल्क के अंदर तीन हफ्ते का राशन जो है वो रह गया है, उसके बाद क्या होगा हमें नहीं मालूम है। और आईएमएफ हमारा लोन अभी तक पास नहीं कर रहा। आईएमएफ ने क्या किया है उसके ऊपर हम बात करेंगे। आईएमएफ ने जो है वो तकरीबन दो ट्रिलियन यानी कि दो हज़ार अरब रुपए की मालियाती खिलाफ वर्जी की जो है वो निशानदेही की है और फ़ंड का सख्त इजाफी टैक्स इकदाम का जो है वो मुतालबा भी किया है। हुक्काम का कहना है कि बुनियादी खसारे पर कोई मालियाती तख़ीर जो है वो नहीं हुई है।
और जो भी पाकिस्तान का प्लान है उसके ऊपर उसको फाइनल किया जाएगा। लेकिन ख़बर ये है कि 300 बिलियन रुपीस के टैक्सेस नहीं बल्कि जो एडिशनल टैक्सेस हैं वो 600 बिलियन से ऊपर के लगेंगे। तो अब आप ये सोच सकते हैं कि 600 बिलियन के जो है वो according to sources the IMF is currently asking Pakistani authorities to take additional taxation जो कि वर्थ 600 बिलियन रुपीस।
बिल्कुल तो ये तो ये तो अभी हर बंदे को नचाएंगे, ये तो पूरी कौम नाचेगी आटे के लिए भाई, ये तो पूरी कौम नाचेगी।
ये ये वाली कौम है हमारी।
मैं लेकिन आरजू, मैं दुख होता है मेरा, मेरी मादरे मिल्लत है, लेकिन पस्तियों की नए से नए स्टैंडर्ड आप दरियाफ्त कर लेते हैं, नए से नए। मैं मैं सोच भी नहीं सकता था कि अफगानिस्तान भी आप, आपसे आगे निकल जाएगा। लेकिन कभी बाईस करोड़ लोगों ने, तेईस करोड़ लोगों ने भी कभी सोचा है कि हमारे साथ क्या हो रहा है? हमें धोखे दिए जा रहे हैं, अकाउंटेबिलिटी हम करेंगे, हम मैं हम आईएमएफ के मुंह पे पैसे मारेंगे, और यहां घर बनेंगे, लोग बाहर से आकर मजदूरियां करेंगे, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, किस खामोशी के साथ। और मैं ये बताना चाहता हूं कि जब तक आप अपनी गलती को एक्सेप्ट नहीं करेंगे, माफी भी नहीं होती, खुदा के दर पे भी माफी नहीं होती।
और आप उसके बाद तरक्की भी नहीं कर सकते। आपका जहन ही नहीं इजाजत देता जब तक अपनी गलती ना माने। आज मैं ये बिल्कुल चाहूंगा कि एस्टेब्लिशमेंट अपनी गलती का एतराफ करे कि हम स्टेम सब्जेक्ट पढ़ें, इनकी मुआशी मुआशियत तो ठीक हो, कोई कारोबार तो करें, कोई खाने खाना। देखें, जब पेट में खाना होगा, जब इकानमी ठीक होगी, सोचें भी ठीक हो जाएंगी। लेकिन जब भूख से जान निकल रही होगी तो फिर क्या करेंगे, क्या करेंगे? भूख का क्या मजहब होता है? कोई मजहब नहीं होता।
तो सर ये यही तो चाहते हैं कि आम पब्लिक समझ ना सके, सोच ना सके, ये इसीलिए तो उसको ये खाना कम दे रहे हैं।
भूख का तो जज्बा नहीं, खाना क्या देना, खाना तो अब लग्जरी है इस वक्त। मुझे आप आप मेरा ये क्वेश्चन मार्क है, बाईस करोड़ लोगों से ये सवाल है, पचास रुपए की रोटी और साठ रुपए का नान किस तरह खाओगे भाई? ये मुझे बता दो, मैं कम से कम मैं तो चुप कर जाऊं। मैं ये तीन सौ अस्सी अरब रुपए का जो बजट आ रहा है उसमें पेट्रोल वगैरह तो खत्म हो जाएगा, डीजल वगैरह तो आप अफोर्ड ही नहीं कर पाएंगे।
सर सर वही खोता गाड़ियां सर दोबारा स्टोन एज में जाके वही खोता गाड़ियां ही चलेंगी।
आप
गधे भी चाइना को दे दिए इन्होंने तो, अब क्या करेंगे?
बिल्कुल दर हकीकत मैं कई दफा कई दफा मैं सुन चुका हूं, कई दफा सुन चुका हूं कि आप वाकई एक मुल्क बनाने की सलाहियत रखते थे आप। मुझे आज एक याद है, मुझे आज से कुछ अरसा पहले, पांच छह साल पहले मुझे शौक हुआ इस बात का कि जो वॉइस रॉय जो ब्रिटिश होते थे वो अपनी क्वीन और अपनी लेजिस्लेशन के साथ क्या कॉरेस्पॉन्डेंस करते थे। तो मैं उनके लेटर ढूंढ ढूंढ के पढ़ता था इंग्लिश लैंग्वेज के, मुझे क्योंकि एटीन हंड्रेड सेंचुरी की लैंग्वेज भी अलग थी, तो मुझे शौक था। मेरी नजर से एक लेटर गुजरा, मैं दोबारा बल्कि सीरियसली उसको कोट करूंगा किसने किसको लेटर लिखा मेरे जहन में नहीं आ रहा, लेकिन उस लेटर में ये था 1947 से 1940 के पास उन जो वॉइस रॉय ने लेटर लिखा था अपनी लेजिस्लेशन को, और उस, उसमें लिखा था कि इनको आजादी तो आप दे रहे हैं, लेकिन ये आजादी इनको कोई पता नहीं है कि how to govern themselves. इस कौम को बिल्कुल नहीं पता कि अपने आप को किस तरह गवर्न करना है। आजादी इनके लिए ठीक नहीं है। हमें पचास साल यहां रह के हम मजीद पचास साल इन पे रूल कर सकते हैं, और हमें अगर ये करना है तो इनको तैयार करना चाहिए। मैं हैरान हो गया यार उसकी आरजू उसकी पढ़ के। मैंने उसका वो लेटर आज से दस साल पहले पढ़ा था, मुझे आज भी फिट पड़ता है। आप गवर्न करने की सलाहियत रखते हैं अपने आप को? नहीं रखते। 1947 से पहले तो इस मुल्क के बंटवारे पे मैं एग्री नहीं करता। मुल्क का एक ऐसा टुकड़ा, मुल्क का एक हिस्सा ऐसी जगह पे जिसको आप डिफेंड ही नहीं कर सकते, जिसको आप गवर्न ही नहीं कर सकते।
हम्म।
फिर आप इतने ज्यादा रेसिस्ट हैं जिसकी हद कोई नहीं है। पाकिस्तान बनाने की मूवमेंट बंगाल से शुरू हुई है, बंगालियों ने पाकिस्तान बनाया था, आपकी आबादी भी उनसे ज्यादा थी।
बिल्कुल।
आपने बनते ही उनके खिलाफ साजिशें शुरू कर दी। आपने
और सर एक 75 साल भारत नफ़रत हमने सिखाई है सिर्फ़ स्कूल कॉलेजेस में।
बल्कि मैं आरज़ू एक और बात कहूँगा, नफरतें तो खैर एक तो दो चीजें मैं कहूँगा, एक तो नेचुरल एलिमेंट है कि भारत के ऊपर इतने बड़े, मैं तो इसको अपने डीएनए का मैटर मैंने कहा है आपको कई दफा मैंने कहा है कि हमारा डीएनए ऐसा है कि थोड़े से मुगल या ये आते थे लोग टर्किश वगैरह और हमारे एक बहुत बड़े महाभारत के ऊपर वो रूल करते रहे हैं। आज जो वो नफरतें हैं वो, वो उन, उन, उसके रिजल्ट है उसका नफरत है, पाकिस्तान से नफरत, मुसलमानों से नफरत। दूसरा एक नहीं, नहीं मैं बताता हूँ नहीं, ऑफ कोर्स आरज़ू, नफरत का जवाब फिर नफरत से ही होना होता है।
नहीं सर यहाँ से नफ़रत पाकिस्तानी जो हिंदुस्तान के जी।
यहाँ पे नफरत भी उधर से नफरत आएगी तो यहाँ भी नफरत होगी, ये को हाथ तो नहीं डालेंगे ना। लेकिन मैं आज मैं ट्वीट करता हूँ, जो दूसरी चीजें करता हूँ, पढ़ता हूँ, दोनों साइडों पे इतनी नफरत है जिसकी हद कोई नहीं। सिलेबस का हिस्सा है, दोनों साइडों पे नफरत है।
सोलर की सहूलत ये नहीं देते, कोई एग्रीकल्चर को तो प्रमोट कर ही नहीं रहे। एग्रीकल्चर और एक्सपोर्ट को तवज्जो दे तो हमें इम्पोर्ट की ज़रूरत भी ना पड़े और हमारा मुल्क बहुत तरक्की कर सकता है।
अभी आपको क्या लगता है कि किन किन चीज़ों का शॉर्टेज होने वाला है अनकरीब दालों के साथ साथ?
बीबी जी बात यह है ना, अगर ये पॉलिसी सही नहीं करेंगे, जैसे बिजली के बिल, डीजल की कीमतें बढ़ी हैं, खादों के रेट ज़्यादा बढ़े हैं, जो कि गवर्नमेंट के कंट्रोल की चीज़ें, गैस बिजली, इनसे हर चीज़ महंगी हो रही है। हर बंदे का अफर्ट जो है बिजली गैस के ऊपर आ रहा है, जो गवर्नमेंट के कंट्रोल में है। दवाइयाँ महंगी हैं, हर चीज़ महंगी है, ड्यूटियाँ ज़्यादा हैं। ये प्रमोट करें ना गवर्नमेंट, इंडिया के साथ मुआयना करें कि इंडिया में प्याज है बीस रुपये किलो है, यहाँ दो सौ बीस रुपये, यहाँ दो सौ बीस क्यों है कि यहाँ पे बलूचिस्तान और सिंध के अंदर बारिश और सैलाब से इन्होंने काला डैम नहीं बनाया। काला डैम बनाना कौमी ज़रूरत है। अब वो किधर गए काला डैम ना बनाने वाले? सरहद भी डूब गया, बलोचिस्तान भी डूब गया, सिंध भी डूब गया, फिर इनकी आँख नहीं खुल रही। मैं पचास साल से देख रहा हूँ काला बाग डैम बनना चाहिए, बनना चाहिए, जो नहीं बना रहे।
आपने कहा कि हमें इंडिया के साथ मुआहिदा करना चाहिए, उनके साथ पॉलिसीज़ बनानी चाहिए, उनसे प्याज टमाटर जो चीज़ें यहाँ पर महंगी हैं वहाँ पर सस्ती हैं वो लेनी चाहिए। तो जब ये चीज़ किसानों को पता है, साइंसदानों को पता है, आम अवाम को पता है, तो ये बात हमारे हुक्मरानों की समझ में क्यों नहीं आ रही? क्यों नहीं इंडिया के साथ कोई ट्रेड खोलते?
देख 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 देखें बीबी जी बात सुने ना, हमारा मौक़िफ़ है अवाम को रिलीफ, अवाम को मारना नहीं है, अवाम को ज़िंदा रखना है, महंगाई से भी बचाना है और उन्हें खुराक देनी है, खुराक के बगैर कोई गुजारा नहीं है। अब जिस तरह बात यह है, बात चीज़ें जो कि नाजायज़ हैं मगर बीमारी के अंदर, भूख के अंदर वो जायज़ करार हो जाती हैं, तो क्यों नहीं जब हमारे पास प्याज वहाँ बीस रुपये है, प्याज की शार्टिंग है, हमारा मुल्क डूब गया जो काला बाग डैम ना बनाने की वजह से, तो इनको चाहिए कि अपने अवाम का सोचे ना, सिर्फ अपनी अना का मसला ना बनाए।
बिल्कुल ऐसा ही है। आपको पता है कि इंडिया हमेशा अपनी अवाम दोस्त पॉलिसियां बनाता है, लेकिन हमारे जो हुक्मरान हैं वो अपने जो है अपने मफाद के मुताबिक पॉलिसियां बनाते हैं, उन्हें वो अपने ज़ाती मफाद वाली पॉलिसियां बनाती हैं, मुल्क के मफाद के लिए वो कोई पॉलिसी नहीं बनाते।
देख देखें बीबी जी बात सुने ना, आप इधर पाकिस्तान में रहती हैं, गंदम के दिनों में हमारे मुल्क में इतनी गंदम पैदा होती थी, कितना बड़ा ज़मींदार, ब्यूरोक्रेट, M N A, M P A, वो लाइन में लग के तहसीलदार, पटवारी और एसी से परमिट लेता था कि मेरी गंदम खरीद लो। अब वो गंदम कहाँ गई, जबकि हम अफगानिस्तान भी हर साल दे रहे हैं। गन्ने का ये हाल देख लें, गन्ने की आपको ट्राली इन दिनों में मिलती थी, दिसंबर के बाद रोड ब्लॉक होते थे, आप गुजर नहीं सकते थे।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, पाकिस्तान में अब आईएमएफ के कहने पर 600 अरब रुपए के नए टैक्सेस लगने जा रहे हैं, जिससे पाकिस्तान में महंगाई एक साथ बहुत तेज़ी से बढ़ेगी, जिससे पाकिस्तान में काफ़ी ज़्यादा परेशानी होगी। पाकिस्तानियों का कहना है जब महंगाई इतनी ज़्यादा बढ़ेगी तो पाकिस्तान में रोटी की रखवाली भी फौज को करनी पड़ेगी, वरना लोग डाके डालेंगे, क्योंकि जब टैक्सेस लगेंगे तो पाकिस्तान में बेरोजगारी का बहुत ही ज़्यादा प्रकोप होगा। इस वजह से पाकिस्तान के हालात बिगड़ जाएंगे और पाकिस्तान के बड़े-बड़े शहरों में डाके पड़ेंगे, क्योंकि लोगों के पास इनकम का सोर्सेस नहीं रहेगा। इसीलिए पाकिस्तानी अब भारत से रहम की भीख की गुहार लगा रहे हैं। पाकिस्तानियों का कहना है कि भारत से ट्रेड खोल दी जाए, जिससे कुछ हमारे यहाँ महंगाई की कमी आए, क्योंकि पाकिस्तान को भारत से ट्रेड करने में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होता है। इसीलिए हर एक पाकिस्तानी यही गुहार लगा रहा है, लेकिन पाकिस्तान की सरकार बार-बार कहकर रह जाती है, क्योंकि इमरान खान को यदि पाकिस्तान की सरकार ये कदम उठाती है तो इमरान खान की पॉपुलैरिटी और ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि कश्मीर के नाम पर पाकिस्तान में सियासत की जाती है। आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।